Study I Q I A S, अब तैयारी हुई affordable. History of RSS. Welcome to study IQ. मेरा नाम है Aadesh Singh. दोस्तों, 1925 में एक डॉक्टर ने एक ऑर्गेनाइजेशन बनाया जिसका एम था हिंदू सोसाइटी को ब्रिटिश अट्रॉसिटीज के अगेंस्ट तैयार करना। उस टाइम पर किसी ने भी नहीं सोचा था कि ये छोटा सा ऑर्गेनाइजेशन आगे चलकर वर्ल्ड का सबसे बड़ा नॉन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन बन जाएगा। जी हां, हम बात कर रहे हैं Rashtriya Swayamsevak Sangh यानी RSS की, जो 2025 में 100 साल की हो जाएगी। RSS ये एक ऐसा नाम है जिसका जिक्र होते ही राजनीति के गलियारों की धड़कन बढ़ जाती है। ये समाज के भीतर कहीं ना कहीं देश के सबसे बड़े परिवार के तौर पर अपनी पहचान करवाता है। लेकिन यहां सवाल ये नहीं है कि RSS का मतलब क्या है। सवाल ये है कि RSS क्या एक सामाजिक संगठन है या फिर राजनीतिक? ये सांस्कृतिक तौर पर काम करता है या फिर राजनीतिक तौर पर, या फिर इसका कुछ और ही काम है? तो चलिए जरा पीछे चलते हैं, कुछ इतिहास के पन्नों को टटोल लेते हैं और जानते हैं RSS का इतिहास क्या है और इसे क्यों बनाया गया। साथ ही ये भी कि आज इसका जिक्र करना इतना इंपॉर्टेंट क्यों है। आइए शुरू करते हैं। History of Rashtriya Swayamsevak Sangh RSS. साल 1907, ये वो दौर था जब बंगाल में आजादी के संघर्ष के लिए क्रांतिकारियों ने अनुशीलन समिति के नाम से एक क्रांतिकारी संगठन खड़ा किया। नागपुर से डॉक्टर की पढ़ाई करने आए केशव राम बलराम हेडगेवार भी इस संगठन का हिस्सा बने और जेल भी गए। दादा भाई नौरोजी ने उस वक्त गर्म सोच के नायक लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक को कांग्रेस में आने का न्योता दिया, तो हेडगेवार भी कांग्रेस में उनके साथ ही आ गए। हेडगेवार ने कांग्रेस के साथ काफी समय तक काम किया, लेकिन 1917 में टर्की के खलीफा की गद्दी छिन जाने के विरोध में पूरे हिंदुस्तान में खिलाफत मूवमेंट की शुरुआत हो गई और गांधी जी की अगुवाई में कांग्रेस ने भी इसका समर्थन किया। लेकिन डॉक्टर हेडगेवार को कांग्रेस द्वारा खिलाफत मूवमेंट से जुड़ने वाली बात परेशान कर रही थी। उन्हें यह बात अंदर ही अंदर चुभ रही थी, क्योंकि उन्होंने इसे मुस्लिम तुष्टिकरण की राजनीति माना। हालांकि नाराजगी के बाद भी डॉक्टर हेडगेवार कांग्रेस का हिस्सा बने रहे, बल्कि 1922 में नागपुर कांग्रेस अधिवेशन और 1925 के कोलकाता अधिवेशन में भी डॉक्टर हेडगेवार मौजूद थे। लेकिन इस घटना के बाद डॉक्टर हेडगेवार के दिमाग में कुछ और ही चल रहा था। उन्होंने अब मन बना लिया था कि वे एक ऐसी संस्था को फॉर्म करेंगे जो हिंदुओं के हितों को लेकर चले और आगे बढ़े। उन्होंने इसकी शुरुआत अपने घर से ही की। कहा जाता है कि शुरुआत में डॉक्टर हेडगेवार को सुनने के लिए सिर्फ 12 लोग ही पहुंचे थे, लेकिन 12 से 1200 बनने में वक्त नहीं लगा।
धीरे धीरे समय बदलता गया और एक समय ऐसा भी आया जब हजारों की संख्या में लोग डॉक्टर हेडगेवार के विचारों से प्रभावित होने लगे थे और इसी के साथ अब संघ की स्थापना का रास्ता साफ नजर आ रहा था। डॉक्टर हेडगेवार के लिए यह काम इतना आसान नहीं था। इस रास्ते में कई सारी प्रॉब्लम्स पैर पसारे खड़ी थीं। कहा जाता है कि डॉक्टर हेडगेवार जी ने खुद शाखा लगाना शुरू किया। शाखा में योग, सूर्य नमस्कार, लाठी ट्रेनिंग के साथ साथ इंटेलेक्चुअल डिस्कशन को भी शामिल किया गया। धीरे धीरे लोग डॉक्टर हेडगेवार की बातों से प्रभावित होने लगे और उनके इस अभियान में जुड़ने लगे। कुछ ही समय में शाखा में आने वालों की संख्या कई गुना बढ़ गई। अब समय आ गया था जब डॉक्टर हेडगेवार ने संघ को ऑफिशियल रूप देने का सोचा। डॉक्टर हेडगेवार ने साल 1925 में नागपुर में विजयदशमी के दिन RSS की बुनियाद रख दी। धीरे धीरे महाराष्ट्र के कई इलाकों जैसे नासिक, पुणे, अमरावती, यावतमाल में संघ ने अपने पैर जमाने शुरू कर दिए और महाराष्ट्र के साथ साथ मध्य भारत में भी शाखा का विस्तार होना शुरू हो गया। लोगों का शाखा के साथ जुड़ना किसी बदलाव से कम नहीं था। ये एक ऐसा बदलाव था जिसको बनाया तो सामाजिक काम करने के लिए था, लेकिन आगे चलकर ये राजनीति का वो गोल चक्कर बना जिसके चारों तरफ ही राजनीति का ताना बाना बुना जाना था। संघ में लोगों की संख्या लगातार बढ़ रही थी, लेकिन महाराष्ट्र के बाहर अभी भी संघ का कोई खास असर नहीं था। संघ विस्तार के लिए तैयार था और महाराष्ट्र के बाहर पैर पसारने का मौका तब मिला जब डॉक्टर हेडगेवार को 1930 के आसपास बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी जाने का मौका मिला। डॉक्टर हेडगेवार बीएचयू आए और पंडित मदन मोहन मालवीय से बात की। पंडित मदन मोहन मालवीय ने बीएचयू परिसर में संघ का ऑफिस खोलने के लिए परमिशन दे दी। बीएचयू में डॉक्टर हेडगेवार की मुलाकात एमएससी की पढ़ाई कर रहे माधव राव सदाशिव राव गोलवालकर से हुई। गोलवालकर बीएचयू में पढ़ाते भी थे, इसलिए उन्हें सब गुरुजी कहा करते थे। गोलवालकर डॉक्टर हेडगेवार के माध्यम से ही संघ में एक्टिव हुए और उसके मेंबर बने। लेकिन 1940 में डॉक्टर हेडगेवार की मृत्यु हो जाती है और सर्वसहमति से RSS की कमान गोलवालकर को सौंप दी जाती है। गोलवालकर की लीडरशिप में RSS के विचार दिल्ली, कोलकाता, चेन्नई और लाहौर के साथ साथ पूरे देश में फैलना शुरू होते हैं। आइए अब जानते हैं कि RSS कैसे काम करता है और इसकी शाखाएं कहां-कहां फैली हुई हैं। Organisational setup of RSS. RSS की कंस्ट्रक्टिव अरेंजमेंट की बात करें तो RSS 11 पार्ट में बटा हुआ है। हब यानी केंद्र, रीजन यानी क्षेत्र, प्रोविंस यानी प्रांत, डिपार्टमेंट यानी विभाग, डिस्ट्रिक्ट यानी जिला, तालुका, टाउन यानी नगर, ब्लॉक यानी खंड, सर्कल यानी मंडल, ग्राम, ब्रांच यानी शाखा।
वहीं अगर RSS की ब्रांच यानी शाखा की बात करें तो ये पांच तरह की हैं। पहला प्रभात ब्रांच, इसमें मॉर्निंग में सभी की मीटिंग होती है। दूसरा है इवनिंग ब्रांच, तीसरा ब्रांच है नाइट ब्रांच, फिर आता है मिलन। मिलन यानी वीक में एक या दो बार होने वाली मीटिंग, और आखिर में आता है संघ मंडली। संघ मंडली मंथ में होने वाली मीटिंग को कहा जाता है। दोस्तों, आपको यह जानकर हैरानी होगी कि संघ में करीब एक करोड़ से ज्यादा ट्रेंड मेंबर्स हैं। संघ परिवार के अंडर 80 से ज्यादा छोटे बड़े संगठन आते हैं। अकेले उत्तर प्रदेश में RSS के 8000 से ज्यादा ब्रांच हैं। केरला जैसे स्टेट में जहां हिंदू पॉपुलेशन कम है, वहां भी RSS के करीब 5000 ब्रांच हैं। ये तो बात हुई देश के अंदर की। वहीं दुनिया के 40 से ज्यादा कंट्रीज में RSS की सत्तावन हजार ब्रांचेस हैं। इसके साथ ही इन सभी ब्रांचेस में डेली 50 लाख से ज्यादा मेंबर्स आते हैं। देश की हर तहसील और 60,000 गांवों में हर रोज संघ की ब्रांचेस लगती हैं। आप सोच रहे होंगे ये ब्रांचेस क्या हैं, तो बता दें कि ब्रांच या शाखा सुबह शाम होने वाली मीटिंग को कहा जाता है, जो किसी भी खुले ग्राउंड में एक घंटे की लगती है। इन्हीं ब्रांचेस को RSS की बुनियाद माना जाता है और इसी वजह से इतना बड़ा RSS संगठन चल रहा है। यहां रोज सुबह शाम शाखा का आयोजन होता है, जहां सारे वॉलंटियर्स एक दूसरे से मिलते हैं। इस दौरान सभी प्रेयर करते हैं, योग और गेम्स खेलते हैं। साथ ही ये लोग प्रेयर और कल्चरल एस्पेक्ट्स पर चर्चा भी करते हैं। इसके साथ ही यहां सर संघ चालक को चुना जाता है और हर सर संघ चालक अपने नेक्स्ट सर संघ चालक को अनाउंस करता है। प्रेजेंटली RSS के सर संघ चालक श्री मोहन भागवत हैं। बता दें कि जो संघ में अपने मन से आता है उन्हें स्वयं सेवक कहा जाता है। इसके अलावा अगर हम इसके विस्तार की बात करें तो आज पूरे वर्ल्ड में RSS की करीब 55 सब्सिडियरी ऑर्गेनाइजेशंस हैं, जैसे भारतीय जनता पार्टी, बजरंग दल, Hindu Jagran Manch, Indian Farmers Association, Hindu Swayamsevak Sangh, Rashtra Sevika Samiti, All India World Council, Vidya Bharati, Saraswati Shishu Mandir, Vanvasi Kalyan Ashram, Muslim National Forum, National Sikh Sangat, World Dialogue Centre, Swadeshi Jagran Manch, Laghu Udyog Bharati, Vivekananda Kendra, Indian Labour Union, Seva Bharati, Vishwa Hindu Parishad etcetera. लेकिन RSS का काम क्या है और भारतीय समाज में इसका क्या योगदान रहा है, आइए जानते हैं। Functions and contributions of RSS.
दोस्तों, RSS समाज सेवा और सुधार के साथ साथ राहत और रिहेबिलिटेशन के काम करता है। ये काम डिजास्टर साइट और जरूरतमंद इलाकों में संघ के वॉलंटियर्स देते हैं। इसके अलावा देश में कास्टिज्म को खत्म करना और कल्चरल नेशनलिज्म को बढ़ाना भी संघ का मकसद है। इसके लिए संघ मैगजीन निकालता है जिन्हें लाखों लोग पढ़ते हैं। इनमें मेन मैगजीन ऑर्गेनाइजर और पंचजन्य है। इसके अलावा संघ टीनेजर्स और चिल्ड्रन के लिए देवपुत्र नाम की मैगजीन भी निकालता है। अगर बात करें RSS के अभी तक के योगदान की, तो भारत में कश्मीर विलय के वक्त जब नेहरू सरकार कुछ असमंजस की स्थिति में थी, तो उस वक्त सरदार पटेल द्वारा हेल्प मांगने पर RSS प्रमुख गुरु गोलवालकर ने ही महाराजा हरि सिंह से बात की थी, जिसके बाद महाराजा हरि सिंह ने विलय के लिए दिल्ली लेटर भेजा था। इसके अलावा दादरा और नगर हवेली और गोवा के भारत में विलय के दौरान भी संघ ने बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया था। 22 जुलाई उन्नीस सौ चौवन को दादरा को पोर्चुगीज से मुक्त कराया गया था। 28 जुलाई को RSS लीडर वाकनकर की लीडरशिप में स्वयंसेवक्स ने नारोली पुलिस स्टेशन पर हमला बोल दिया और पोर्चुगीज स्टाफर्स को ओवरपावर करते हुए उन्हें सरेंडर करने के लिए मजबूर कर दिया। लिबरेशन फोर्सेस को इस तरह आगे बढ़ता देख Portuguese forces captain Virgilio Fidalgo के नेतृत्व में राजधानी सिलवासा की तरफ रिट्रीट कर चुकी होती है। लिबरेशन फोर्सेस फिडाल्गो से सरेंडर करने के लिए कहते हैं और इनके मना करने पर बड़ी संख्या में RSS स्वयंसेवक्स और लिबरेशन फोर्सेस के बाकी मेंबर्स सिलवासा की तरफ मार्च करते हैं। पोर्चुगीज भाग जाते हैं और स्वयंसेवक 2 अगस्त उन्नीस सौ चौवन की सुबह पोर्चुगीज का फ्लैग उतारकर भारत का तिरंगा यहां फहराते हैं। इस तरह पूरा दादरा नगर हवेली पोर्चुगीज के कब्जे से मुक्त कराकर भारत सरकार को सौंप दिया जाता है। उन्नीस सौ बासठ में जब इंडो चाइना वॉर हुआ, उस वक्त भी संघ ने आगे आकर आर्मी की हेल्प की। आर्मी रूट्स पर नजर रखना, एडमिनिस्ट्रेशन की हेल्प, आर्मी का खाने का इंतजाम करना और साथ ही साथ आर्मी फैमिलीज की हेल्प करने जैसे काम RSS द्वारा किए गए। उनके इस काम को पूरे देश के लोगों ने अप्रिशिएट किया। RSS के इस काम को देखते हुए पीएम नेहरू ने उन्नीस सौ तिरसठ के रिपब्लिक डे परेड फंक्शन में स्पेशली RSS को इनवाइट किया। दो दिन के नोटिस पर तीन हजार स्वयंसेवक ने अपनी यूनिफॉर्म में राजपथ पर मार्च पास्ट किया। इतना ही नहीं, उन्नीस सौ पैंसठ में इंडो पाक वॉर के दौरान भी तत्कालीन पीएम लाल बहादुर शास्त्री ने संघ को याद किया था। उस वक्त घायल जवानों को सबसे ज्यादा ब्लड संघ के ही स्वयंसेवकों ने दिया था। साथ ही कश्मीर में एयर स्ट्रिप्स से स्नो हटाने का काम भी संघ के स्वयंसेवकों ने ही किया था। इसके अलावा 1971 में ओडिशा में आए भयानक साइक्लोन से लेकर भोपाल गैस ट्रेजेडी तक 1984 में सिख दंगों से लेकर Gujarat earthquake, tsunami catastrophe, Uttarakhand floods और कारगिल वॉर में घायल लोगों के रेस्क्यू ऑपरेशंस तक संघ ने आगे आकर अपनी सेवाएं दी। हमेशा संघ ने आगे फोर फ्रंट में खड़े हो लोगों की सेवा की है और सिर्फ इंडिया ही नहीं, इवन नेपाल, श्रीलंका और सुमात्रा में भी संघ ने अपनी सेवाएं दी हैं। RSS द्वारा इतना सब करने के बावजूद वो हमेशा कंट्रोवर्सी में फंसती रहती है। उस पर हमेशा से राजनीति में हस्तक्षेप करने के इल्जाम लगते रहे हैं और इसे सरकार द्वारा बैन करने की मांग उठती रही है। आइए जानते हैं इसे कब कब बैन किया गया है। When was RSS banned? दोस्तों, समय समय पर RSS आलोचना और विवादों में घिरता रहा है। पहली बार जब 1948 में नाथूराम गोडसे ने महात्मा गांधी की हत्या कर दी तो पंडित नेहरू ने इसके लिए RSS को जिम्मेदार ठहराया और इसे बैन कर दिया गया। दूसरी बार 1975 में इंदिरा गांधी ने जब देश में नेशनल इमरजेंसी लगाई थी, उस वक्त भी RSS पर बैन लगा दिया गया था। तीसरी बार 1992 में जब बाबरी मस्जिद को गिरा दिया गया, उस वक्त RSS को बैन किया गया। हम कह सकते हैं कि एक सामाजिक संगठन होने के बावजूद RSS का हमेशा से इंडियन Politics से गहरा नाता रहा है। आइए RSS और इंडियन Politics के इस कनेक्शन को समझने की कोशिश करते हैं। RSS and Politics. आजादी से पहले और आजादी के बाद भी RSS Politics से न चाहते हुए भी जुड़ा रहा है। 1975 में इमरजेंसी के वक्त RSS का नाम बड़े लेवल पर Politics में दिखा। इसके अलावा यह भी बहुत कम लोग जानते हैं कि राजीव गांधी को भी एक वक्त पर RSS के आगे झुकना पड़ा था। दरअसल ये बात 1989 की है, जब राम जन्मभूमि को लेकर छिड़े विवाद में राजीव गांधी को अपनी सत्ता जाती दिखाई देने लगी थी। उस वक्त राजीव गांधी ने RSS से अयोध्या को लेकर बात करने की कोशिश की थी, लेकिन RSS ने राजीव गांधी से किसी तरह की बात करने से मना कर दिया था। संघ उस समय अयोध्या को राजनीति में नहीं घसीटना चाहती थी, जिसके बाद राजीव गांधी सत्ता से बेदखल हो गए। इधर लाल कृष्ण आडवाणी ने वीपी सिंह की सरकार का साथ दिया, लेकिन वीपी सिंह ने जब रिजर्वेशन का दांव खेला तो सारे पासे पलट गए। इस वक्त संघ को एक बड़ा झटका लगा। झटके में ही सही, संघ को यह महसूस हो गया कि राजनीति को अयोध्या जाना ही होगा। इस दौरान रिजर्वेशन की आग फैली तो राजनयिक हलचल मच गई। संघ भी एक्टिव हुआ और विश्व हिंदू परिषद के साथ मिलकर अयोध्या राम जन्मभूमि आंदोलन में साथ देने का फैसला कर लिया। दोस्तों, राजनीति की वजह से RSS हमेशा आलोचना से घिरा रहा है। ऐसा इसलिए क्योंकि RSS वीर सावरकर की आइडियोलॉजी फॉलो करता है, जिसकी वजह से आलोचकों ने हमेशा से संघ को right wing fascist radical Hindu organisation कहा है, जबकि RSS पॉलिटिकल अपीसमेंट के खिलाफ हिंदुओं के हितों को उठाता है।
देखा जाए तो RSS की कोई सेट मेजर फिलॉसफी नहीं है, लेकिन RSS चार तरह की मेन फिलॉसफीज को फॉलो करता है। पहला, अखंड भारत। RSS का मानना है कि आदिकाल से बांग्लादेश, पाकिस्तान, श्रीलंका, म्यांमार, अफगानिस्तान और ईरान तक भारत फैला हुआ था। ये सब अखंड भारत का हिस्सा हैं। दूसरा है इंटेग्रल ह्यूमनिज्म। ये फिलॉसफी दीनदयाल उपाध्याय जी ने दी थी। इस फिलॉसफी के अंतर्गत इंसानियत को सबसे आगे रखने की बात कही गई है। साथ ही ग्रामीण विकास, सोशल डेवलपमेंट और रियलिस्टिक मॉडल को अपनाने पर जोर दिया गया। थर्ड है हिंदुत्व, यानी हिंदू धर्म को सर्वोच्च मानना। RSS का मानना है कि भारत में निवास करने वाले सभी लोग कहीं न कहीं हिंदू धर्म के ही फॉलोअर्स हैं। संघ तिरंगे की जगह भगवा ध्वज को अपने कार्यक्रम में यूज करता है। इसी वजह से उसके ऑफिस पर तिरंगा नहीं फहराया जाता। अक्सर इस वजह से RSS कंट्रोवर्सी में फंसता रहता है। RSS सबसे ऊपर भगवा ध्वज को मानता है। RSS समय समय पर राजनीति में भी एक्टिविटी दिखाता रहता है। बीजेपी में कई बड़े लीडर्स संघ से ही निकले हैं। अब चाहे वो लेट श्री अटल बिहारी वाजपेयी हों, लाल कृष्ण आडवाणी हों, हमारे होम मिनिस्टर अमित शाह हों या फिर देश के पीएम नरेंद्र मोदी। इसीलिए इनके कार्यों में संघ की आइडियोलॉजी की छाप देखना कोई हैरानी की बात नहीं कही जा सकती। कंक्लूजन। तो दोस्तों, एक कमरे से स्टार्ट हुआ यह संघ आज पूरे भारत में ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया में फैला हुआ है। आज RSS 97 इयर्स का हो चुका है। दुनिया में शायद ही किसी संगठन की इतनी आलोचना हुई होगी जितनी RSS की हुई है। लेकिन इसके बावजूद RSS आज भी अपने विचारों को लेकर डिटर्मिन्ड है और अपने मोटो को लेकर आगे बढ़ रहा है। आज RSS की पॉपुलैरिटी इतनी ज्यादा है कि आप भारत के किसी भी कोने में हो, आपको इसके होने का एहसास हो ही जाएगा। study iq IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।